नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel online study with DK में। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एनसीईआरटी से संबंधित पर्यावरण अध्ययन की 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न। जी हाँ दोस्तों, ये जो क्वेश्चन होंगे ये आपके आने वाले टेट एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगे, क्योंकि इसमें आपको कुछ ना कुछ ऐसे क्वेश्चन जरूर मिलेंगे आज के इस वीडियो में जो आपके लिए बिल्कुल यूनिक हो, आपने शायद पहले उनको ना देखा हो। तो चलिए और देखते हैं आज के हमारे पर्यावरण अध्ययन से संबंधित 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न। और वीडियो आप लास्ट तक देखेंगे तो आपको कौन-कौन से नए क्वेश्चन देखने को मिले कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा आ रहा है, सोनू ने चींटियों की कतार के बीच में पेंसिल रख करके उनका रास्ता रोका तो कुछ चींटियां अपनी कतार से अलग चलने लगती है, क्योंकि। अब देखिए यहाँ पर हमें चार विकल्प देख करके उसका उत्तर देना है। क्या वे रास्ता भटक जाती है, वे घबरा जाती है, उन्हें अपने साथी चींटी की गंध नहीं आती, और डी है वे अपनी साथियों से अपने साथियों को ढूंढती है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इसके लिए सही उत्तर होगा वो होगा उन्हें अपनी साथी चींटी की गंध नहीं आती। जी हाँ दोस्तों, चींटियाँ जब एक कतार में चलती है तो वो आगे आने वाले आगे वाले चींटी की गंध पीछे वाले चींटी को महसूस होती है और उसी के पीछे वाली चींटी को उसकी गंध महसूस होती है। इस प्रकार से वो एक दूसरे की गंध के माध्यम से कतार में चलती है। तो जब हम पेंसिल वगैरह रख देंगे तो वो गंध जो होगी वो थोड़ी सी दूर हो जाएगी, मतलब उनको गंध महसूस नहीं होगी और इस वजह से वो अपना रास्ता जो है वो भटक जाएंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, कुछ पक्षियों की दृष्टि इतनी तेज होती है कि वे हमसे चार गुना अधिक वस्तु को देख पाते हैं, तो ऐसे पक्षियों का समूह कौन सा है? तो यहाँ पर कुछ पक्षियों के समूह दे रखे हैं, मोर, मुर्गा, चील, गिद्ध, कौवा, तोता, चील, बाज, गिद्ध और मोर, बाज, कौवा। तो यहाँ पर कह सकते हैं ऐसे जो पक्षी जिनकी दृष्टि काफ़ी तेज होती है, जो हमसे चार गुना अधिक दूरी से देख सकते हैं, वो होते हैं चील, बाज और गिद्ध। तो यहाँ पर सी विकल्प इसके लिए बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर अपने शरीर से उत्पन्न बिजली तरंगों के द्वारा खतरे की चेतावनी देकर अपने साथियों को कौन सा जीव सतर्क करता है? कुत्ता, मछली, बंदर या पक्षी। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि उस जीव जो कि बिजली तरंगों के माध्यम से, तो यहाँ पर वो जीव होता है मछली, और इसके लिए बी विकल्प जो होगा ये बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, रात के समय बाघ अपने शिकार की स्थिति का पता करने के लिए अपने शरीर के किस अंग की सहायता लेता है? कान, नाक, मूंछें या फिर आंखें। तो यहां पर हम कह सकते हैं कि रात के समय में शिकार की स्थिति का पता करने के लिए शरीर के जिस अंग की सहायता बाघ लेता है वो होता है उसकी मूंछें। मूंछें का मतलब है उसकी जो नाक के नीचे कुछ बाल होते हैं बाघ की, उसको उसकी मूंछ कहते हैं और उन्हीं के माध्यम से वो शिकार का पता करता है। तो यहाँ पर सी विकल्प उसके लिए सही उत्तर है।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, यदि कोई मीठा पदार्थ जो है फर्श पर गिर जाता है तो कुछ समय में ही चींटियों के झुंड उस पदार्थ पर जमा हो जाते हैं। ऐसे चींटियों की किस विशेषता का पता चलता है? मतलब उनको कैसे पता चल जाता है कि कोई भी खाने की वस्तु या मीठी चीज़ यहाँ पर गिरी है? चींटियों को मीठा अधिक पसंद होता है, या फिर चींटियों की दृष्टि तेज होती है, चींटियों के सूंघने की क्षमता तीव्र होती है, या फिर चींटियों को भूख अधिक लगती है। तो हम कह सकते हैं कि चींटियों के सूंघने की क्षमता जो होती है वो काफ़ी तीव्र होती है और इसी की वजह से उन्हें मीठे पदार्थ की गंध भी आकर्षित कर लेती है, जिससे कि वो वहाँ सूंघ करके आ जाती है। और सी विकल्प इसके लिए बिल्कुल सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। सर्दियों के दिनों में सामान्यतः हम घरों में छिपक हमें घरों में छिपकलियां नहीं दिखाई देती है क्योंकि उन्हें भोजन नहीं मिल पाता, वह थक कर बैठ जाती है, वह शीत निद्रा में चली जाती है, वह घर के बाहर घूमने निकल जाती है। तो हम कह सकते हैं कि वे शीत निद्रा में चली जाती हैं और इसी वजह से वो सर्दी के मौसम में हमें देखने को नहीं मिलती है। अब शीत निद्रा का मतलब है कि सर्दी के समय पे वो अपने बिलों में जा कर के सर्दी सर्दी के टाइम तक बाहर नहीं निकलती है, तो वो शीत निद्रा में चली जाती है। सी विकल्प इसके लिए बिल्कुल सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। आपने देखा होगा कि हाथी के जो कान होते हैं बहुत बड़े-बड़े होते हैं और हाथी अपने कानों को बार-बार हिलाता है, वह ऐसा क्यों करता है? तो पहला विकल्प है ऐसा करके वो अपने विशालकाय शरीर की गर्मी को कानों के द्वारा बाहर निकालता है तथा रुधिर, शरीर का रक्त संचार भी नियंत्रित रखता है। बी है ऐसा करके वो मक्खियां भगाता है, सी ऐसा करके वो छोटे जीवों को डराता है और डी है कानों को बार-बार हिलाना उसकी आदत होती है। तो इसके लिए सही उत्तर जो होगा वो होगा ऐसा करके वह अपने विशालकाय शरीर की गर्मी को कानों के द्वारा बाहर निकालता है और शरीर का रक्त संचार भी नियंत्रित करता है। पहला विकल्प इसके लिए यहाँ पर सही उत्तर है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, केचुए को किसान का परम मित्र कहा जाता है क्योंकि वह पक्षियों का भोजन होते हैं या वह मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाते हैं, वह दूसरे कीड़ों को मिट्टी के अंदर दबा देते हैं और डी है वो चुपचाप सोते हैं। तो यहाँ पर क्या कह सकते हैं हम कि केचुए किसान के मित्र होते हैं क्योंकि वो मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाते हैं और इसके लिए बी विकल्प बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन को देखें। अगला क्वेश्चन आता है यहाँ पर, राजू के खेत में सांप को देखकर वहीं खड़े लोग उसे मारने का प्रयास करने लगे तो राजू ने उन्हें सांप मारने से रोका, कहा कि सांप तो किसान का मित्र होता है। तो अब देखिए सांप किसान का मित्र कैसे हुआ, क्योंकि वह किसानों का मनोरंजन करता है, वो फसल को हानि पहुंचाने वाले चूहों को खाता है, वह मिट्टी को उपजाऊ बनाता है। डी वो किसान को नहीं काटता, तो वो तो सबको ही काटता है, पर साथ ही साथ वो चूहा जो होते हैं वो जो फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं उन चूहों को सांप खा जाता है, इसलिए वो किसान की फसल से रक्षा करता है। इस प्रकार अप्रत्यक्ष रूप से वो उसका मित्र होता है।
अगले क्वेश्चन की बात करें, यदि किसी व्यक्ति को सांप काट लेता है तो डॉक्टर के आने से पहले प्राथमिक उपचार के लिए आप क्या करेंगे? तांत्रिक के पास ले जाएंगे, डॉक्टर का इलाज इंतजार करेंगे या फिर काटने वाली जगह पर ऊपर नीचे कपड़े से कसकर बांधेंगे और डी काटने की जगह पर दवाई लगा देंगे। तो हमें तो पता नहीं कौन सी दवाई लगाना है, तो इसलिए हमें ये उपाय करना चाहिए कि काटने वाली जगह के ऊपर नीचे कपड़े को कसकर ज़रूर बांध देना चाहिए ताकि जहर जो है वो पूरे शरीर में ना फैले जब तक हम डॉक्टर के पास ले जाएं। अगला क्वेश्चन है, मोना जैम लगे ब्रेड को डिब्बे से बाहर निकालना भूल गई थी। वह एक सप्ताह बाद उसने डिब्बा खोला तो उसने क्या देखा? तो देखिए, जैम लगी हुई ब्रेड थी, डिब्बे से बाहर निकालना भूल गई और एक सप्ताह के बाद वो देखेगी तो ब्रेड कैसी होगी। ब्रेड सूख गई थी, ब्रेड पर विशाल सेवाल लग गई थी, ब्रेड पर बैक्टीरिया लग गए थे, ब्रेड पर फफूंद लग गई थी। तो यहाँ पर इसके लिए सही उत्तर जो होगा वो होगा ब्रेड पर फफूंद लग गई थी। जी हाँ, डी वाला विकल्प इसके लिए बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन आता है, बंद पैकेट में रखी वस्तु के बारे में आप कैसे जानेंगे कि वह उपयोग में लेने लायक या योग्य है या नहीं? तो पैकेट पर लिखी निर्माण तिथि और समाप्ति तिथि देखकर, पैकेट पर लिखा मूल्य देखकर के, पैकेट पर लिखी सामग्री देखकर के या पैकेट को तोल करके। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि हम पैकेट पर लिखी निर्माण तिथि और समाप्ति तिथि को देख करके जान सकते हैं कि ये उपयोग लायक है या नहीं। अगला क्वेश्चन आता है, रोशनी ने बहुत ही जतन से आम का अचार डाला और उसने आम के छोटे छोटे टुकड़ों को मसाला लगाकर बर्तन में भरकर रख दिया, लेकिन अचार खराब हो गया क्योंकि अचार में नमक की मात्रा अधिक थी, अचार गीले हाथ या चम्मच से निकाला गया था और सी बर्तन धातु से बना था और डी अचार का बर्तन प्लास्टिक का नहीं बना था। तो हम कह सकते हैं कि अचार जो है वो गीले हाथ या गीले चम्मच से निकाला गया था, इसी वजह से अचार जो है वो खराब हो चुका था। तो यहाँ पर बी विकल्प जो होगा इसके लिए सही उत्तर है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। इनमें से कौन सा पौधा जल के द्वारा अपने बीजों का प्रकीर्णन करता है? ऑक, नारियल, नारियल, आम या फिर कपास? तो यहां पर उत्तर हो जाता है नारियल। बी वाला विकल्प इसके लिए बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, कुछ पौधों के बीज पतले और रोएंदार होते हैं और ये बीज हवा के द्वारा फैलाए जाते हैं। इस प्रकार के बीज निम्नलिखित में से किसके होंगे? अमरूद, कपास, टमाटर या फिर कमल के। तो यहाँ पर वो बीज रहेंगे कपास के, जो कि रोएंदार होते हैं और हवा के द्वारा फैल जाते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, जल ही हमारा जीवन है, अतः जल की बचत करने के लिए आप नहाते समय क्या उपयोग करेंगे? बाथ टब का, पाइप का, फव्वारे का या बाल्टी और मग का? तो यहाँ पर उपयोग होना चाहिए बाल्टी और मग का, क्योंकि इनके माध्यम से पानी की बचत होगी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, पहाड़ी व ठंडे क्षेत्रों में बने हुए घर या मकानों की क्या विशेषता होती है? घरों में अधिक खिड़कियां होना, घरों में अधिक दरवाजे होना, घरों की मोटी मोटी दीवारें होना और डी है घरों में बड़े बड़े टाइल्स होना। तो देखिए, पहाड़ी और ठंडे क्षेत्रों में बने हुए जो घर की मकानों की विशेषता होती है उनकी मोटी मोटी दीवारों का होना। तो यहाँ पर सी विकल्प इसके लिए सही है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, पहाड़ी व ठंडे क्षेत्र जैसे लेह लद्दाख आदि में पाए जाने वाले जानवर के शरीर की बनावट इस प्रकार की होती है जिससे वे अत्यधिक ठंड में भी जीवित रह सकें, जैसे गर्दन का लंबा होना, पैरों का गद्देदार होना, शरीर पर घने व लंबे बाल होना या विशालकाय भारी शरीर होना। तो यहाँ पर कह सकते हैं हम कि पहाड़ी क्षेत्र, ठंडे क्षेत्र में जो जानवर होंगे उनके शरीर पर घने और लंबे बाल देखने को मिलते हैं, जिससे कि वहाँ के वातावरण के लिए वो अनुकूलित हो जाते हैं और उन्हें ठंड से बचाव भी होता है। तो यहाँ पर सी विकल्प इसका उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन आता है, ऊंचे पहाड़ों पर चढ़ते समय पर्वतारोही अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाते हैं क्योंकि पहाड़ों पर खाना बनाने के लिए, पहाड़ों पर चढ़ते समय सांस लेने के लिए, पहाड़ों पर आग जलाने या डी है गुब्बारों में हवा भरने के लिए। तो निश्चित रूप से पर्वतारोही जो अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाते हैं वो पहाड़ों पर चढ़ते समय सांस लेने के लिए ले जाते हैं। तो यहाँ पर बी विकल्प इसका बिल्कुल सही उत्तर है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, वे लोग जो जंगलों में रहते हैं, जंगल से प्राप्त उत्पादों पर निर्भर होते हैं, उनके जीवन यापन के लिए उपयुक्त लघु उद्योग होता है। तो निश्चित रूप से जंगल पर जो आधारित रहते हैं उनके लिए मशीनें बनाना, कंप्यूटर, टोकरी या इमारतें, तो निश्चित रूप से टोकरी बनाना ही उनके लिए लघु उद्योग होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, फसल काटने के बाद अनाज का सुरक्षित भंडारण आवश्यक होता है। यदि आप किसान होते तो अनाज को कीड़ों से बचाकर लंबे समय तक रखने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो निश्चित रूप से हम नीम की पत्तियों का उपयोग करते हैं अनाज को सुरक्षित और भंडारण करने के लिए। तो डी विकल्प इसका उत्तर है। अगला क्वेश्चन आता है, रेन बसेरे के विषय में कौन सा कथन सही है, ये हमें यहाँ पर देखना है। रेन बसेरे ये बेघर लोगों का आश्रय स्थल होता है। रेन बसेरे में बेघरों को निःशुल्क बिस्तर की सुविधा उपलब्ध होती है। इनका संचालन स्वयंसेवी संगठनों के द्वारा भी होता है। तो निश्चित रूप से कौन सा यहाँ पर सही है? तो यहाँ पर पहला भी सही है, दूसरा भी सही है और तीसरा भी सही है, तीनों ही सही हैं। और इसके लिए जो विकल्प होगा हमारा डी वाला, जिसमें एक दो तीन तीनों दे रखे हैं, वो इसमें यहाँ पर सही उत्तर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन आता है यहाँ पर, यदि सारे जंगल नष्ट हो जाएं तो आपके विचार में पर्यावरण पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? पर्यावरण पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, या फिर पर्यावरण का संतुलन बिगड़ जाएगा, वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ जाएगी, या पर्यावरण अच्छा हो जाएगा। तो निश्चित रूप से संतुलन बिगड़ जाएगा, यही इसका कारण होगा और बी विकल्प इसके लिए सही उत्तर है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है यहाँ पर, मोहन एक किसान है, उसके खेत में लगी बाजरे की जो फसल है पककर तैयार हो गई। बाजरे की बाली से दाना अलग करने के लिए मोहन इनमें से किसका उपयोग करेगा? सिलबट्टा, सूपा पत्थर, औसली मूसल या मटकी ग्लास। तो यहाँ पर वो उपयोग करेगा औखली मूसल का, यहाँ पर बाजरे की बाली से दाने को अलग करने के लिए। तो यहाँ पर सी विकल्प इसका सही उत्तर है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, हमारे स्वास्थ्य, अच्छे स्वास्थ्य और आवास के लिए कौन सा स्थान उपयुक्त होता है? जहां पर आसपास कारखाने हों, आसपास पेड़ पौधे हों, या फिर आसपास अधिक गाड़ियां चलती हो, जहां आसपास बाजार होते हैं। तो निश्चित रूप से जहां आसपास पेड़ पौधे होते हैं वही स्थान हमारे लिए अच्छा होगा। बी विकल्प इसका उत्तर है। बर्फीले पहाड़ों पर चढ़ते समय पर्वतारोहियों को विटामिन सी और आयरन की गोलियों के साथ गर्मा गर्म चॉकलेट का दूध नाश्ते में दिया जाता है। क्यों दिया जाता है ये हमें पहचानना है। अधिक तापमान के लिए, घबराहट से बचने के लिए, ठंड से बचाव, स्फूर्ति और शक्ति के लिए, या फिर गर्मी से बचाव और ताकत के लिए। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ठंड से बचाव और स्फूर्ति शक्ति के लिए ये दूध दिया जाता है। तो यहाँ पर सी विकल्प इसका उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन आता है, हमारे देश में नई फसल के आने की खुशी में अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग त्यौहार से संबंधित त्योहारों का समूह इनमें से कौन सा है? Holi, Eid, Good Friday, Makar Sankranti, Pongal, Baisakhi, Baisakhi, Diwali, Pongal, Eid, Christmas या फिर ओणम। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि मकर संक्रांति, पोंगल, बैसाखी जो हैं ये अलग अलग क्षेत्रों में नई फसल आने की खुशी में होते हैं। तो बी विकल्प इसका सही उत्तर है। चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पर डॉक्टर कहते हैं कि छोटे बच्चों के लिए गाय का दूध बहुत गुणकारी होता है। वो ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि गाय का दूध अन्य पशुओं के दूध की अपेक्षा कैसा होता है? मीठा, पतला पतला, ताज़ा, पाचक और पौष्टिक और वसायुक्त। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि गाय का दूध पाचक और पौष्टिक होता है और इसके लिए सी विकल्प बिल्कुल सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। द्रव के बहने के गुण को क्या कहते हैं? घनत्व, श्यानता, पीएच मान या फिर तन्यता। तो इससे हम कहते हैं श्यानता और बी विकल्प इसका सही उत्तर है। प्लेट में पानी भरकर धूप में रखने के कुछ देर बाद पानी गायब हो जाता है, तो पानी कहाँ गया? पानी प्लेट में सूख गया होगा, पानी धूप में भाप बनकर उड़ गया होगा, पानी प्लेट में फैल गया या पानी प्लेट में घुल गया होगा। तो निश्चित रूप से पानी भाप धूप में भाप बन करके उड़ गया, तो बी विकल्प इसका उत्तर हो जाता है।
अगला क्वेश्चन है, कौन से पदार्थ पानी को सूखा कर या उड़ा करके नहीं बनाया जाता? तो देखिए, नमक है, शक्कर है, गुड़ है और शहद है। तो निश्चित रूप से शहद जो है ऐसा पदार्थ है जिसका पानी उड़ा करके इसे नहीं बनाया जाता, बाकी अन्य तीनों को बनाया जाता है। तो डी विकल्प इसका उत्तर हो जाता है। अगला क्वेश्चन आता है, एक गिलास पानी में साबुत नीम, नींबू को हम कैसे तैरा पाएंगे? जब हम पानी को गर्म करेंगे, पानी को ठंडा करेंगे, पानी में नमक डालेंगे या फिर डी है पानी में बर्फ डालेंगे। तो निश्चित रूप से पानी में जब हम नमक डाल देंगे तो उससे पानी का घनत्व बढ़ जाएगा और नींबू जो होगा वो उसमें तैरने लग जाएगा। और इसका सी विकल्प बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन से समूह का खाद्य पदार्थ अधिक समय तक संरक्षित रहेगा? रोटी, ब्रेड टोस्ट, आम अचार पना, उड़द मूंग पापड़ी, पापड़ बड़ी और पना छाछ शरबत। तो देखिए यहाँ पर हम कहें कि उस पदार्थ को जो लंबे समय तक संरक्षित हो सकता है, रह सकता है, वो कौन सा होगा? तो यहाँ पर इसका सही उत्तर होगा उड़द मूंग पापड़ बड़ी। जी हाँ, क्योंकि आम अचार जो है वो तो रख सकते हैं पर पना जो है वो नहीं रख सकते हैं। तो यहाँ पर सी विकल्प इसका उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, पेड़ के पास खास मौसम, पेड़ जो होते हैं खास मौसम में अपने सभी पत्ते गिरा देते हैं, जिसे हम पतझड़ भी कहते हैं, और पेड़ से पत्ते गिरने का कारण क्या है? पत्तों का वजन ज़्यादा होने से गिर जाते हैं या फिर हवा के टकराने से वो टूटकर गिर जाते हैं। और सी है, पेड़ गर्मियों में पानी की होने वाली क्षति को कम करने के लिए अपने पत्ते गिरा देते हैं, और डी है पक्षियों के कारण पेड़ से पत्ते गिर जाते हैं। तो सी विकल्प बिल्कुल सही है, पेड़ गर्मियों में पानी से होने वाली जो क्षति होती है उसको कम करने के लिए अपने पत्ते गिरा देते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, अभिनव बगीचे में गया और उसने सूर्यमुखी के फूल पुष्प देखे, उनका मुख पश्चिम दिशा की ओर था। तो बताइए अभिनव किस समय बगीचे में गया था? तो निश्चित रूप से पश्चिम की ओर सूर्यमुखी का मुख था, मतलब सूर्य पश्चिम की ओर था और उस समय शाम का समय होता है, तो बी विकल्प इसका सही उत्तर होता है। अगला क्वेश्चन है, जब हम पूड़ी को गर्म तेल या कढ़ाई में डालते हैं तो वो फूल जाती है, बताइए पूड़ी क्यों फूल जाती है? पूड़ी गर्म तेल भर जाने से फूल जाती है, पूड़ी में दो परतों के बीच वाष्पीकरण होने से पूड़ी फूल जाती है, या पूड़ी में हवा भर जाती है, और डी है पूड़ी में नमक मिला होने के कारण पूड़ी फूल जाती है। तो निश्चित रूप से पूड़ी की दो परतों के बीच में वाष्पीकरण होता है, जिसके कारण पूड़ी जो होती है वो फूल जाती है। तो यहाँ पर बी विकल्प इसका उत्तर हुआ। अगला क्वेश्चन है, एक वन्य जीव सोसाइटी की रिपोर्ट के अनुसार गिद्धों की संख्या में 1970 से 2020 तक 60% कमी आई है, और गिद्धों की संख्या में कमी आने का कारण क्या है? कीटनाशकों का अधिक उपयोग होना, पेड़ पौधों का अधिक लगाना, या फिर जैविक खाद का अधिक प्रयोग करना, और गिद्धों का अन्य देशों की ओर पलायन करना। तो कारण जो होगा वो होगा पहला ही कारण, कीटनाशकों का अधिक उपयोग। तो पहला विकल्प इसका उत्तर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, दो बूंद जिंदगी की यह स्लोगन किस रोग के इलाज के लिए जाना जाता है?
चेचक, हैजा, पोलियो, कोरोना। तो यहाँ पर उत्तर होगा पोलियो। पहला विकल्प, सॉरी तीसरा विकल्प सी वाला इसका उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए स्लोगन में से कौन सा स्लोगन कोरोना महामारी से बचाव के लिए उपयुक्त नहीं है? तो उस स्लोगन को देखना है जो कोरोना महामारी से बचाव के लिए उपयुक्त नहीं है। बदलकर अपना व्यवहार करे कोरोना पर वार, और दो गज दूरी मास्क है जरूरी, मच्छरों को दावत बीमारी को दावत, और डी है जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। तो निश्चित रूप से यहाँ पर बाकी तीनों जो विकल्प हैं वो कोरोना महामारी से बचाव के लिए उपयुक्त हैं, पर एक नहीं है जो होगा मच्छरों को दावत बीमारी को दावत, क्योंकि ये मलेरिया से संबंधित स्लोगन है। तो यहाँ पर सी विकल्प इसका उत्तर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, यदि आपको कोई अनुचित ढंग से स्पर्श करे तो यह स्पर्श आपको अच्छा ना लगे तो आप किसी को भी नहीं बताएंगे, स्वयं इसका दो इसको दोष देंगे, और सी है ऐसे किसी ऐसे व्यक्ति को बताएंगे जिस पर आप भरोसा करते हैं, और डी है आप चुपचाप सहन करेंगे। तो निश्चित रूप से किसी ऐसे व्यक्ति को हम बता सकते हैं जिस पर हम भरोसा करते हैं। सी विकल्प इसका उत्तर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, यह कानून बच्चों को छेड़खानी, दुराचार जैसे मामलों में सुरक्षा प्रदान करता है, वो कानून कौन सा है? बाल श्रम निषेध अधिनियम, बाल विवाह निषेध अधिनियम, शिक्षा का अधिकार या पॉक्सो अधिनियम। तो यहाँ पर देखिए बच्चों को छेड़खानी, दुराचार जैसे मामलों में सुरक्षा प्रदान करता है वो है पॉक्सो अधिनियम। जी हाँ, पॉक्सो एक्ट जो होता है ये इस मामले में सुरक्षा प्रदान करता है, और डी विकल्प इसका सही उत्तर है। आपके पड़ोसी ने अपने बूढ़े माँ बाप को घर से निकाल दिया और उनकी संपत्ति पर कब्जा कर लिया, तो आप उन बुजुर्ग दंपति की कैसे मदद कर सकेंगे या करेंगे? तो आप उन्हें खाने पीने का सामान दे देंगे, आप उन्हें मानव अधिकार आयोग जाने की सलाह देंगे, या फिर सी है आप उन्हें मानव अधिकार आयोग ले जाकर शिकायत दर्ज करेंगे, और डी है आप उन्हें वृद्धाश्रम तक छोड़ आएंगे। तो निश्चित रूप से हम उन्हें मानव अधिकार आयोग ले जाकर के शिकायत दर्ज करेंगे। सी विकल्प इसका उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ये हमें पहचानना है। जल एक यौगिक है, बिल्कुल सही बात है। चार डिग्री सेंटीग्रेड पर जल का घनत्व सर्वाधिक होता है और जल एक अच्छा विलायक है, ये भी सही और ये भी सही, मतलब तीनों ही सही, जिसमें एक दो तीन तीन हैं वो हमारा उत्तर है, और वो दे रखा है डी वाले में यहाँ पर हमारा उत्तर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, राधा एक बर्फीले स्थान का भ्रमण करती है और जब वह देखती है जब वो देखती है कि कुछ लोग बर्फ में छिद्र करके मछली पकड़ने का कार्य कर रहे हैं तो ऐसी घटना क्यों संभव हो पाती है, बताइए। सतह पर बर्फ जमा होता है लेकिन अंदर जल की द्रव अवस्था होता है, द्रव अवस्था में होता है। और बी है बर्फ में मछली जमी होती है, और सी है विभिन्न मछलियों मछलियां शीत शीत निद्रा में बर्फ में होती है, और डी है उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इसके लिए जो उत्तर होगा हमारा पहला, सतह पर बर्फ जमा होती है लेकिन जल के अंदर वो द्रव अवस्था में होती है। अगला क्वेश्चन है, जल जो है द्रव अवस्था में रहेगा। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है, यह हमें देखना है। धरातल पर पाए जाने वाला अधिकांश जल हमारे लिए उपयोगी नहीं है। बी ए वायुमंडल में जल भाप और आर्द्रता के रूप में पाया जाता है, तो निश्चित रूप से दोनों ही कथन सही हैं और इसके लिए विकल्प सी बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, कक्ष, शिक्षक कक्षा में मृत सागर के विषय में बताते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन मृत सागर के विषय में सही है? मृत सागर में लवणता सर्वाधिक है, मृत सागर में लोग नहीं, लोग डूबते नहीं, और मृत सागर की लवणता 300 ग्राम प्रति लीटर होती है। तो निश्चित रूप से ये भी सही, ये भी सही और ये भी सही, और इसके लिए विकल्प डी सही, एक दो तीन, ये हमारा उत्तर। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आता है यहाँ पर, आरबीसी तथा विटामिन बी ट्वेल्व के संश्लेषण में कौन महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा? मैग्नीशियम, तांबा, जस्ता, कोबाल्ट। तो यहाँ पर उत्तर हो जाता है कोबाल्ट, डी विकल्प इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन आता है, बाज, गिद्ध, चील जैसे पक्षी अपने शिकार को दूर से ही देख लेते हैं। तो ये पहले प्रश्न, दूसरे प्रश्न में हमने देखा था कि उनकी दृष्टि जो होती है वो हमारी दृष्टि से चार गुना तेज होती है, तो सी विकल्प इसका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन आता है, फाख्ता के विषय में कौन सा कथन सही है, ये हमें देखना है। यह निम्न ऊंचाई वाले वृक्षों पर घोंसला बनाता है, सेकेंड यह कैक्टस के पौधों के बीच, कांटों के बीच अपना घोंसला बनाता है। अब इसमें केवल एक सही, दो सही या फिर सी में दोनों सही और डी में कोई सही नहीं। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि एक और दो दोनों सही, और इसके लिए ये निम्न ऊंचाई वाले वृक्षों पर घोंसला बनाएगा, कैक्टस के पौधों के बीच अपना घोंसला बनाता है। सी विकल्प इसका उत्तर है। अगला क्वेश्चन आता है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस प्रकार के घर आवास से संबंधित हैं? इनका आकार बहुत बड़ा होता है, इनमें बहुत सारे कमरे होते हैं, इनकी दीवार, छत, खंभों आदि पर खूबसूरत नक्काशी की होती है। तो क्या ये घर ऊंची इमारतों से संबंधित है, हवेली महल से संबंधित है, सी ए और बी दोनों संबंधित हैं, और डी है यहाँ पर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि ये जो घर हैं ये हवेली महल से संबंधित हैं और बी विकल्प इसका सही उत्तर है।
तो दोस्तों यहाँ पर आज के हमारे पर्यावरण अध्ययन से संबंधित जो 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न थे ये समाप्त होते हैं। और क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपने जो समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. मिलते हैं जल्द ही एक और नए किसी वीडियो के साथ। धन्यवाद।